जैसे ही बड़ी इद आती है तो बच्चों की पसंद ना पसंद हम गरवाले भूल जाती हैं बच्चे बीफ मटन खाना पसंद नहीं करते और गरवलों के बहुत ज्यादा मसला बन जाता है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी रेस्पी बनाना सिखाएंगे जो बच्चे भी हुश हो के खाएंगे और बड़े भी अस्सलाम अलेकम मैं हुशा मुहां मत रफी और आप देख रहे हैं फोर सीक्रेट रेस्पी यूटूब चैनल और बहुत जबर दस सी रेस्टों स्टैल आपको ग्रेवी बनाना सिखाएंगे तो बगया स्कीप किए आपने ये पूरी वीडियो देखनी है तो अगर आपको जो मेरी आज की रेस्पी अच्छी लगे इसको लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जि ओई ये अललापा के नाम से आज की बहुत जब्रदर सी रेस्पी शुरू करते हैं तो सबसे पहले बनाएंगे टिकी या टिकीया बनाने के लिए मैंने कीमा ले लिए चिकन का आदा किलो आप बीफ का और मटरन के कीमा का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन बच्छों के कीमा या बच्चे हुशो के खा लेती हैं चिकन का कीमा आदा किलो इसके अंदर शामल करेंगे प्याज, हरी मिर्च, लसन और अदरक एक मीडियूम सैज का मैंने प्याज लिया था और तीन से चार टेबल स्पून अदरक लिया थी और 3-4 टेबल स्पून लसन लिया था और 2 मैंने तेज़ वाली हरी मिर्च ली थी सब कुछ मैंने चोपर के अंदर शामल किया और सारी चीज़ों को मैंने चोपरेज कर लिया अच्छी तरह आपने चोपरेज करना है 1 टीज़ पून हलती शामल करेंगे 1 टीज़ पून लाल मीज़ कर पूर्टर शामल करेंगे 1 टीज़ पून बर के इसके अंदर शामल करेंगे कुटी हुई मिर्चे एक टीज़ पून शामल करेंगे नमक 1 टीज़ पून कुटा हुआ धनिया शामल करेंगे और 1 टीज़ पून कुटा हुआ जीरा दो से तीन टेबल स्पून इसके अंदर शामल करेंगे कटा हुआ धनिया धनिया शामल करने के बाद इसके अंदर दो टेबल स्पून भर के आपने शामल कर देना है बेसन बेसन शामल करने के बाद अच्छी तरह हाथ से आपने सारी चीजों को कीमे के अंदर मिक्स करने हैं बहुत जबरदर सी ये कीमे की टिकियां बनती हैं बच्चों को बहुत ही पसंद रहती हैं अगर आप इसकी गरेवी नहीं बनाना चाते हैं तो कोई मसला नहीं है वैसे भी आप इसको कैचप के साथ सर्फ कर सकते हैं देखिए अच्छी तरह मैंने मिक्स कर दिया है अब बनाएंगे टिकियां टिकियां आप अपनी मर्ज़िके मताबक बड़ी छोटी बना सकते हैं जैसे आपको पसंद है इस तरह आपने थोड़ा सा चिकन का कीमा हाथ में लेना है और आपने मिडियम सैज की टिकियां बना लेना है ज्यादा आपने बड़ी नहीं बनानी इस तरह की ये देखिए टिकियां मैंने बना ली है अब इनको करना है फ्राई देखे हैं आपने कितनी जबर्दस सी हमारी एक ठीकी बनके त्यार होगी इसी तरह बनाते जाएंगे और ओयल के अंदर शामल करते जाएंगे तो मेडिया फ्लेम के उपर उइल मैंने गरम करने के लिए रखा हुए था हमने इनको करना है शालॉ फ्राईज ज्यादा पकाने की जुरुत नहीं है ये गरेबी निम्ए पक जाएंगे ज्यादा न्वे पकाने के ज्वरुरुत निगे बस लाइट सा आपने इनको बवicktर करन तो बनाने हैं हमने बहुत जबर्दस ही इसकी ग्रेवी उसका आपको बताते हैं ग्रेवी बनाने के लिए मैंने कड़ाई चुले कूप रख दी है एक कप मैंने इसके अंदर शामल कर दिया कुकिंग ओईल दो बड़ी लाची शामल की है दो से तीन दालचीनी के टुकड़े एक टेस्ट पता और प्याज लसन और अधर का पेस्ट तीन मीडियम सेज के मैंने प्यास लिये थे ब्लेंडर के अंदर शामल किया और दो टेबल स्पून अद्रक और दो टेबल स्पून लस्सन और दो मोटी वाली हरीमिश शामल करके मैंने सारी जीजों का पेस्ट बना लिये इन चीजों को blender के अंदर शामल करेंगे तो पानी का बिलकुल आपने इस्तमाल नहीं करना वरना पानी ड्राइ करने में बहुत ही आपको टैम लग जाएगा तो मीडियम फ्लेम के उपर ये सारे मसाले को आपने भूनते जाना है और चलाते जाना है बिलकुल भी जल्दबाजी नहीं करनी मीडियम फ्लेम के उपर आपने इस मसाले को भूनना है तो भून लेती हैं तो फिर आपको दिखाते हैं देखिए मिडियों फ्लेम के उपर मैंने सारे मसाले को अच्छी तरह भून लिए हैं लाइट सा गुल्डन कर लिए हैं देखिए कितना जबर्दस सा मसाला भून किया है अब इसके अंदर शामल करते हैं थोड़ा सा पानी मिर्ज मसाला आप अपनी मरज़े के मताबक कम ज्यादा कर सकते हैं तीन टेबल स्पून शामल करेंगे फिटी हुई देहीं देहीं शामल करने के बाद इसके अंदर शामल करेंगे तीन टेबल स्पून टेमाटर पेस्ट इजिली आपको बेकरी से मिल जाते हैं इसे बहुत जबर्दस सा ग्रेवी का कलर आएगा अगर आपके पास नहीं है तो आप तीन मीडियम सैज के टेमाटरों को ब्लेंडर के अंदर डाल के पेस्ट बनाके भी इसके अंदर शामल कर सकते हैं स्लो फ्लेम को उपर आपने सारी गरेवी को अच्छी तरह भूनना है जब तक कि इसका ओईल उपर निआ जाता है तो देखी इसको अच्छी तरह मैंने भून ली एढ़िए मसाला भून गया, कितना जबर्दस सा, दानेदार मसाला बनके त्यार हो गया है, इसकी भूनने की निशानी है, इसका ओउल उपर आ जाएगा, मसाला भूनने में आपने जल्द बाजी करनी है, देखे कितना जबर्दस सा, इसका कलर आ गया, तो अब आपने क्या करने है, अब डिक्स करदी है, अब इसके अंदर शामल कर देंगे जो टिकियां हमने एक चैंट करके रखी ङुझार हुई हैं, आपको मैं दिखार हों देखिए कितनी जबर्दास हमारे टिकियां फ्राइ फ्राई होगी थी, अब आपने मिडियो फ्रेम के उपर इसको 15 मिट के लिए कवर कर देना है तो मिलते हैं इंशालला 15 मिट बाद देखिए 15 मिट होगी है 15 मिट के लिए मैंने मिडियो फ्रेम के उपर सारी टिकिया ग्रेबी के अंदर शामल करके इसको उपर से कवर कर दिया था यह देखिए कितना जबर्दस है इसका कलर आया और कितनी जबर्दस ही इसकी गरेबी त्यार होगी है थोड़ा सा इसको मैंने गरेबी दार रख्या है इसके उपर शामल कर देंगे कटा हुआ धनिया कटा हुआ धनिया शामल करने के बाद इसके अंदर शामल करेंगे छोटी वाली तेज़ वाली हरी में चतीन से चार अदद गरेबी के अंदर मैंने मिर्चु का बहुत कम इस्तमाल किया था बच्चों के लिए बनाई है बहुत जबर्दस रेस्पी तो बच्चे में ज्यादा नहीं खाते आप अपनी मर्जी के मताबक इसके अंदर मसाले कम ज्यादा कर सकते हैं मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया है तो देखिया अलहमदोलिला अलहमदोलिला बड़े ही जबर्दस्त हमारी गरेबी तार कीमे की टिकियां बनके त्यार हो गई है देखिया अलहमदोलिला कोई टिकी टूटी नहीं यह न फटी है जरूर रेस्पी ट्राइ कीजिएगा और रेस्पी ट्राइ करके मुझे कमेंट्स बोक्स में बताईएगा कि यह वाली रेस्पी आपको कैसी लगी यकीन मानें घर की बनी रोटी के साथ नान के साथ बोईल ड्राइस के साथ इसका बहुत ही मज़ा आता है ज़रूर बनाएगा तो अगर आपको जो मेरी आज की रेस्पी अच्छी लगे इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है फूड सीक्रेट रेस्पी और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें तक मिल सके आपको मेरी हरानेवली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो जाते जाते मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगा देखे कितनी जबर्दस सी हमारी सोफ्ट टिक्यां बनके तियार होगी है अक्सर चिकन के कीमे की टिक्यां लोगों भी हाड हो जाती है तो देखिए कितनी जबर्दस सी इसकी लोग आई है अब मैं आपको इस टिक्यां को तोड़ के दिखा रहा हूँ देखे कितनी जबर्दस सी सोफ्ट है ये देखिए